प्रिय जिज्ञासुओं, प्रिय समस्त मानवता के उपासकों, सभी मनुष्यों को मेरा प्रणाम। अब जानते हैं कि हम लोग अपने चैनल पर शिक्षा शास्त्र की ही चर्चा करते हैं। यह व्यवहार निर्माण का विज्ञान है, इसे आप जान ही रहे हैं। और उसी व्यवहार निर्माण के संदर्भ में मैं एक छोटा सा संदेश आप लोगों के सामने प्रस्तुत करना चाहता हूँ। आप लोगों को जानकारी देना चाहता हूँ कि मैं बहुत ही परेशान था इस कोरोना महामारी के समय। रोज़ सौ किलोमीटर की यात्रा बस से करना पड़ता था, जिसमें कहीं से मैं संक्रमित हो गया था। और एक हफ्ते तक ऐसा बुखार हुआ कि पता ही नहीं चलता था, रात को बुखार होता था। फिर जुकाम सर्दी भी हुई। तीन अप्रैल को मैंने कोविड की जो वैक्सीन लग रही है सरकारी अस्पतालों में, जो कोविशील्ड है, वह वैक्सीन मैंने तीन तारीख को लगवाई, जिसके बाद मेरा बुखार जुकाम और बढ़ गया। लेकिन जो कुछ भी लक्षण थे यह कोविड को, कोरोना की वैक्सीन लगवाने के पहले से ही मेरे पास थे। मुझे लगा कि मैं कोरोना से संक्रमित हो चुका हूँ और मैंने नौ तारीख को जा कर के जौनपुर के बदलापुर प्राथमिक जो स्वास्थ्य चिकित्सा केंद्र है उस पर मैंने आरटीपीसीआर की जांच करवाई, जिसमें मेरा जो संदेह था वह सत्य निकला और मैं कोरोना से ग्रसित निकला। रिपोर्ट पॉजिटिव आई। अब उसके बाद एक बार मेरे मन में बड़ी हलचल हुई कि अरे अब क्या होगा, लोग तो मर रहे हैं, मैं भी अब नहीं ज़्यादा दिन रहने वाला, इस तरह की बातें आई। फिर मैंने मैं भगवान शिव, माँ दुर्गा, हनुमान जी को, श्री कृष्ण भगवान को बहुत ही हृदय से स्वीकार करता हूँ। मेरा विश्वास है कि जो ये सृष्टि चल रही है वह पूर्णतः ईश्वर के हाथ में है और ईश्वर ही इस सृष्टि को चलाने वाला है। तो मैंने कहा चलिए कोई बात नहीं है, जैसे अब तक की परीक्षाएं वैसे इस परीक्षा को भी देखा जाता है। फिर मैंने जो भी दवाएं बताई गई, vitamin C, vitamin B, zinc की और डक्सी, आइबर करके कुछ था, इस तरह से चार पांच दवाओं को मैंने सेवन शुरू किया।
और मेरा आयुर्वेद पर बहुत ही अथाह विश्वास है। तो मैं स्वयं अपने निर्देशन में उसको काढ़ा जिसे कहा जाता है उसको बनवाता था, क्वाथ जिसे कहते हैं। उसमें मैं इतना गुर्च, गिलोय, दस ग्यारह अड़ा काली मिर्च, बीस पच्चीस दाने तुलसी के पत्ते, इतनी नीम की छाल, थोड़े से अड़ूस की जड़, थोड़ा सा चिचिड़ा का जड़, इतनी ही चीज़ें लेकर के एक लीटर पानी में खौलवाता था। एक ढाई सौ ग्राम पानी बचने पर उसे दो बार सेवन करता था और मैंने उन दवाओं का भी सेवन बराबर किया, साथ ही इसको भी किया। नींबू गर्म पानी के साथ दो तीन बार लेता था। दूध और हल्दी बिना चीनी के गुड़ के साथ कभी-कभी दो तीन बार उसको लेता था। फिर मुझे 12 तारीख को जब मेरी कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई तो मैंने यह सब शुरू किया। मैं अपना अनुभव आपके सामने इसलिए प्रस्तुत करना चाह रहा हूँ कि जो इस समय संसार में इतना डरावना माहौल है, ऐसा कुछ नहीं है। आप अपने ऊपर विश्वास करेंगे, आप पूर्ण रूप से स्वस्थ हो जाएंगे। निश्चित रूप से कमजोरी आएगी। मैं स्वयं आज 25 मार्च के बाद से कोई वीडियो नहीं बना पाया था क्योंकि मेरे पास इतनी हिम्मत नहीं थी। आज मैं हिम्मत करके इसको बना रहा हूँ। अब मुझे कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ी कमज़ोरी ज़रूर है, लेकिन इसलिए बना रहा हूँ कि जो लोग घबरा रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, वे किसी ढंग से, आपको मेरा निवेदन है कि आप बिल्कुल भी परेशान मत होइए, कोई भी आप परेशानी मत उठाइए। जो आपका स्वास्थ्य की समस्या है वह आपके मन के प्रबल रहने पर, उसके सबल रहने पर सब ठीक हो जाएगा। तो इस तरह से कुछ बात, कुछ बातें पता चली कि नींबू पानी नाक में डालने से भी कुछ फ़ायदा होता है। मैंने दो तीन दिनों से भी, पिछले दो तीन दिनों में किया। और मैं पुनः कल, यानी कल की तारीख थी 21 अप्रैल, 21 अप्रैल 2021 को मैं कल गया था हॉस्पिटल और मैंने जांच करवाई थी। एंटीजन जांच में मेरी रिपोर्ट निगेटिव आई है। मुझे भी लग रहा था कि मैं अब निगेटिव कोरोना से हो चुका हूँ और निश्चित रूप से जो भी इससे संक्रमित हो रहे हैं वह धनात्मक सोच के आधार पर पूर्ण रूप से स्वस्थ हो सकते हैं, कोई भी समस्या नहीं होगी। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, ना तो आपको हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत है। हाँ, एक काम करना पड़ेगा कि आपको अकेले रहना होगा जिससे कि संक्रमण और न फैले। आप पूरी रूप पूरे तरह से क्वारंटीन रहें, आप अकेले रहें, अपने बर्तन खुद साफ करें, बना बनाया खाना मिले गरम गरम खाएं जितना, और कुछ देर योग ज़रूर करें। मैंने आपको एक बात बताना भूल गया कि मैंने प्रयास करके पाँच मिनट भस्त्रिका, दस मिनट कपालभाति, पाँच मिनट अनुलोम विलोम और पाँच बार भ्रामरी, पाँच बार उद्गीत, फिर दस बार भ्रामरी, दस बार उद्गीत प्रारंभ किया। इस तरह से मैं आज आपके सामने पूर्ण रूप से स्वस्थ हूँ और मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि जो कुछ भी समस्याएँ हैं, उन समस्याओं को आप जितना आप मन के द्वारा भारी बना लेंगे, वो समस्या उतनी ही भारी होती जाएगी। जब आप सोच लेंगे कि आप सांस नहीं ले पा रहे हैं, आपकी सांस वास्तव में रुक जाएगी। तो ऐसी सोच मत रखिए, नकारात्मक सोच आपकी हर ऊर्जा को समाप्त कर देगा। यह मनोवैज्ञानिक अध्ययन भी कहता है कि यदि आप कभी भी नकारात्मक होते हैं तो आपकी जो प्रतिरोधक क्षमता शरीर की है वह भी समाप्त हो जाती है। तो इसलिए हमेशा सकारात्मक रहिए। मैंने इस कोविड के महामारी से अपने आप को उबारा है तो मात्र एक रास्ते से कि मैं अपने आप को मन से, अंदर से बहुत ही मजबूत रखता हूँ और मैंने सबको प्रयास किया कि सब मजबूत रहें। आप जितना अच्छा सोचेंगे उतना अच्छा बनेंगे। आपके लिए ये समस्या कोई समस्या नहीं है, इस बात की मेरी गारंटी है और मैं आपके सामने साक्षात इसका प्रमाण हूँ, मैं स्वयं हूँ। आप देखना चाहें तो बताइएगा, मैं आपको हर चीज़ें आपके सामने प्रस्तुत कर सकता हूँ। तो जो बातें मैंने आपके आपके सामने प्रस्तुत की हैं, जिन बातों को मैंने आपको बताया है, यह मेरा संदेश आप सामान्य रूप से मत लीजिएगा। निवेदन है मेरा कि इसको गंभीरता से लीजिएगा, अपने मन को पूर्ण रूप से सबल बनाइएगा, स्वस्थ रहिएगा, कोई समस्या नहीं आनी है किसी प्रकार की। तो आप देखिए तो और लोगों तक पहुंचाइए मेरी बातों को, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसके आगे इसको जो है समझ सकें और स्वयं को मजबूत बना सकें, कोरोना महामारी से बाहर निकल सकें। धन्यवाद, नमस्कार।